Welcome back friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका। बंधु, इस वीडियो में हम लोग DFCCIL का जो एग्जामिनेशन हुआ है 28/9/2021 को, उसके सेकेंड शिफ्ट के कुछ प्रश्नों की चर्चा करेंगे। ये सारे प्रश्न बंधुओं विद्यार्थियों के मेमोरी पर आधारित है। तो आइए शुरू करते हैं इस, इस वीडियो को। देखिए बंधुओं, पहला प्रश्न है ये आपका, रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ था? बंधुओं, ये जो एक्ट है कब पारित हुआ, कब पारित हुआ था ये तो आपको याद होगा। ये पारित हुआ था 1919 ईस्वी को। कब हुआ था बंधुओं? 1919 ईस्वी को। इस समय जो वायसराय था बंधुओं, वो कौन था? वायसराय चेम्सफोर्डवा था। कौन था? Chelmsford, Lord Lord Chelmsford था बंधुओं, लॉर्ड चेम्सफोर्ड था। कौन था बंधुओं? Lord Chelmsford. ये जो एक्ट था बंधुओं, इसमें क्या बात थी? इसमें बात थी कि किसी भी व्यक्ति को संदेह के आधार पर बिना मुकदमा चलाए गिरफ्तार किया जा सकता था, लेकिन इसके विरुद्ध कोई अपील, कोई दलील और कोई वकील नहीं की जा सकती थी बंधुओं। यही एक्ट में मुख्य बात था बंधुओं। अगला प्रश्न था बंधुओं, ये था कि योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? कौन सा प्रश्न था बंधुओं? योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो बंधुओं आपको याद होगा कब हुई थी योजना आयोग की स्थापना। योजना आयोग की स्थापना बंधुओं पंद्रह मार्च पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को हुई थी बंधुओं। कब? पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को हुई थी यो, योजना आयोग की स्थापना। बंधुओं, योजना आयोग के जो अध्यक्ष होते थे, अध्यक्ष वो प्रधानमंत्री होते थे, प्रधान मंत्री। बंधुओं, इस आयोग को अब समाप्त कर दिया गया है। कब ये समाप्त हुआ है? वो ये हुआ है पंद्रह अगस्त, पंद्रह पंद्रह अगस्त दो हजार चौदह को बंधुओं, पंद्रह अगस्त 2014 को योजना आयोग को समाप्त कर दिया गया है बंधुओं। इसके जगह पर अब नया एक आयोग बन गया है, नीति आयोग। कौन सा आयोग बंधुओं? नीति आयोग। अगला प्रश्न बंधुओं देखिए, जी का मान क्या होता है? स्मॉल जी है तो स्मॉल जी का मान क्या होता है आपको याद है? स्मॉल जी का मान बंधुओं, स्मॉल जी का मान होता है आपका 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। यही होता है ना बंधुओं? कितना होता है स्मॉल जी का मान? 9.8 मीटर, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अगला प्रश्न था बंधुओं, निम्न में से कौन सही है? एक, उत्तल लेंस सामने अभिसारी लिखा गया है, दो अवतल लेंस सामने अपसारी लिखा गया है। ध्यान से आप देखिए क्या लिखा गया है, उत्तल लेंस के सामने अभिसारी लिखा गया है और दो में अवतल लेंस के सामने अपसारी लिखा गया है। और ये सारा ऑप्शन दिया गया है कि कौन बात सही है। ऑप्शन ए में है आपका केवल एक सही है, ऑप्शन बी में है आपका केवल दो सही है, ऑप्शन सी में है आपका एक और दो दोनों सही है, ऑप्शन डी में है आपका दोनों में से कोई नहीं। कौन इसका सही आंसर होगा बंधुओं? तो देखिए पहले आप इसको समझ लीजिए। उत्तल लेंस है, उत्तल लेंस के सामने अभिसारी लिखा गया है, एक में उत्तल लेंस है उसके सामने क्या लिखा गया है, अभिसारी लिखा गया है, दो में अवतल लेंस है और उसके सामने अपसारी लिखा गया है। तो देखिए बंधुओं, उत्तल लेंस को हम लोग अभिसारी भी कहते हैं, तो इसलिए ये बात सही है। अवतल लेंस को अपसारी भी कहते हैं, तो ये भी, भी सही है, यानी कि एक और दो दोनों सही है। तो इसका आंसर कौन हो जाएगा? तो बंधुओं इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों सही है, ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा बंधुओं। अगला प्रश्न था बंधुओं, मुंह का पीएच कितना से कम होने पर दांत का क्षरण होने लगता है? क्या था बंधुओं? मुंह का पीएच कितना से कम होने पर दांत का क्षरण या क्षय क्षय होने लगता है। तो बंधुओं ये जो है मुंह का पीएच, यानी कि मुंह का पीएच मान, जो मुंह का पीएच मान है वो कितना से कम होने पर दांत का क्षरण होने लगता है या कहिए कि दांत का क्षय होने लगता है। तो बंधुओं इसका सही आंसर क्या होगा? पाँच दशमलव पाँच से कम होने पर। कितना? पाँच दशमलव पाँच से अगर कम हो जाए मुंह का पीएच मान, कितना? पाँच दशमलव पाँच से कम हो जाए तो दांतों का क्षरण होना शुरू हो जाता है, दांतों का क्षय होना प्रारंभ हो जाता है बंधुओं। अगला प्रश्न है बंधुओं, साइट्रस कैंकर किसके कारण होता है? ऑप्शन ए जीवाणु, ऑप्शन बी कवक, option C protozoa, option D विषाणु। कौन सा इसका सही आंसर है बंधुओं? तो इस प्रश्न का सही आंसर है आपका जीवाणु। कौन? जीवाणु। जीवाणु के कारण ही साइट्रस कैंकर रोग होता है बंधुओं। ये जो रोग है आपका नींबू में होता है। किसमें होता है बंधुओं? नींबू में, नींबू में होता है, नींबू। अगला प्रश्न है बंधुओं, निम्न में से किस विधि से ऊष्मा का संचरण होता है? एक में चालन दिया गया है, दो में संवहन है, तीन में विकिरण है। बंधुओं ये सारा ऑप्शन में से आपको आंसर खोजना है। ऑप्शन ए में है एक और दो, यानी कि ऊष्मा का जो संचरण होता है चालन और संवहन के द्वारा होता है। बी में दिया गया है दो और तीन, यानी कि संवहन और विकिरण के द्वारा। सी में दिया गया है एक और तीन, यानी कि चालन और विकिरण के द्वारा। और डी में एक, दो और तीन सभी, यानी कि चालन के द्वारा भी, संवहन के द्वारा भी और विकिरण के द्वारा भी। तो इस प्रश्न का सही आंसर कौन होगा बंधुओं? तो देखिए बंधुओं, इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन डी, एक, दो और तीन सभी। ऊष्मा का जो संचरण है बंधुओं, वो चालन, संवहन और विकिरण, ये जो तीनों जो विधियां हैं, इन सभी विधियों के द्वारा ऊष्मा का संचरण होता है। तो बंधुओं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, एक, दो और तीन सभी, यानी कि चालन, संवहन और विकिरण। अगला प्रश्न है बंधुओं, छोटी आंत में पूर्ण पाचन किसका होता है? एक में दिया गया है वसा, दो में दिया गया है प्रोटीन, और ये सारा ऑप्शन आंसर के लिए दिया गया है बंधुओं। ए दिया गया है केवल एक, यानी कि केवल वसा का होता है। ऑप्शन बी में दिया गया है केवल दो, यानी कि केवल प्रोटीन का होता है। ऑप्शन सी में दिए गए हैं दोनों, यानी कि वसा और प्रोटीन दोनों का होता है। या ऑप्शन डी में कोई नहीं, यानी कि वसा का और प्रोटीन किसी का भी नहीं पूर्ण पाचन होता है। कौन इसका सही आंसर होगा बंधुओं? तो इस प्रश्न का सही आंसर है बंधुओं ऑप्शन सी, दोनों, यानी कि वसा और प्रोटीन दोनों। छोटी आंत में बंधुओं वसा और प्रोटीन दोनों का पूर्ण पाचन हो जाता है। बंधुओं यहाँ पर इरेप्सिन नाम का एक एंजाइम निकलता है। कौन? इरेप्सिन। इरेप्सिन जो एंजाइम निकलता है बंधुओं, ये आपका प्रोटीन का पाचन कर देता है। और एक लाइपेज नाम का एंजाइम निकलता है बंधुओं, कौन सा? लाइपेज। लाइपेज जो निकलता है एंजाइम बंधुओं, ये आपका वसा का पाचन करता है। किसका करता है बंधुओं? लाइपेज जो है वसा का पाचन करता है। और इरेप्सिन जो एंजाइम निकलता है छोटी आंत में, वो आपका प्रोटीन का पाचन करता है। तो बंधुओं इस प्रश्न का सही आंसर कौन हो जाएगा? सी, एक और दो दोनों। कौन? एक और दो दोनों, ये वाला ऑप्शन बंधुओं सी। अगला प्रश्न बंधुओं, पेशीय या पेशी उत्तक का प्रकार निम्न में से कौन है? एक में दिया गया है आपका अरेखित, दो में दिया गया है कार्डियक। ऑप्शन ए में है आपका बंधु केवल एक, ऑप्शन बी में है आपका केवल दो, ऑप्शन सी में है आपका एक और दो दोनों, ऑप्शन डी में है दोनों में से कोई नहीं। यानी कि कौन इसका आंसर होगा बंधुओं? केवल एक यानी कि अरेखित, केवल दो यानी कि कार्डियक, एक और दो दोनों यानी कि ये दोनों हो गया, अरेखित और कार्डियक दोनों, और डी में दोनों में से कोई नहीं, यानी कि ना अरेखित होगा ना कार्डियक होगा। तो कौन इसका सही आंसर है बंधुओं? तो इस प्रश्न का सही आंसर है बंधुओं आपका ऑप्शन सी। कौन? Option option C. Option C बंधुओं सही आंसर है। एक और दो दोनों यानी कि अरेखित और कार्डियक दोनों आपका पेशी उत्तक का प्रकार है बंधुओं। क्या? अरेखित और कार्डियक दोनों पेशी उत्तक का प्रकार है बंधुओं। ये जो है आपका अरेखित पेशी उत्तक बंधुओं, ये देखेंगे आप कि अनैच्छिक रूप से जो गति करने वाला शरीर का अंग है, यानी कि जो शरीर का अंग अनैच्छिक रूप से गति करता है उसके दीवारों पर पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है बंधुओं? अनैच्छिक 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 रूप से गति करने वाले अंगों पर बंधुओं पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? अनैच्छिक रूप से गति करने वाले अंगों पर, अंगों पर। जैसे आपका हो गया ये मलाशय हो गया, मलाशय, मूत्राशय, मूत्राशय, आहार नाल, आहार नाल, ये ये सारे जो अंग हैं बंधुओं, कौन कौन? मलाशय, मूत्राशय, आहार नाल, ये सारे अंगों के दीवारों पर पाया जाता है बंधुओं। यानी कि ये जो पेशी उत्तक है आपका, अनैच्छिक रूप से गति करने वाले अंगों के दीवार पर, अंगों के दीवार पर पाया जाता है बंधुओं, दीवार पर पाया जाता है। जैसे कि आपका मलाशय हो गया, मूत्राशय हो गया, आहार नाल हो गया, ये सारे जो अंग हैं बंधुओं, इन अंगों पर, इन अंगों का जो दीवार है उस दीवार पर आपको अरेखित पेशी उत्तक मिलेगा बंधुओं। और ये कार्डियक जो पेशी उत्तक है बंधुओं, ये जो आपका हार्ट है, हार्ट हृदय, ये हृदय के दीवारों पर पाया जाता है। कहाँ? हृदय के, हृदय के दीवारों पर बंधुओं, हृदय के दीवारों पर ये पाया जाता है बंधुओं। कौन? कार्डियक, ये कार्डियक पेशी उत्तक बंधुओं, हृदय के दीवार पर। अगला प्रश्न है बंधुओं, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट का सामान्य नाम क्या है? Option A baking soda, option B washing soda, option C sodium carbonate, option D plaster of Paris. तो कौन इस प्रश्न का सही आंसर होगा बंधुओं? तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी। कौन? प्लास्टर ऑफ पेरिस कहा जाता है बंधुओं। क्या कहा जाता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस कहा जाता है। अगला प्रश्न है बंधुओं, कंप्यूटर का ब्रेन किसे कहते हैं? कंप्यूटर का ब्रेन किसे कहते हैं? तो इसका क्या आंसर हो सकता है बंधुओं? इसका आंसर है आपका सीपीयू। सीपीयू को बंधुओं, किसको? सीपीयू को कंप्यूटर का ब्रेन कहा। अगला प्रश्न बंधुओं, केहुनी के जोर को क्या कहते हैं? ये जो आपका केहुनी है इसके जोर को क्या कहते हैं? तो इसको कहा जाता है बंधुओं हिंज ज्वाइंट। क्या कहते हैं इसको? हिंज ज्वाइंट्स बोलते हैं इसको। क्या कहते हैं? Hinge joints. अगला प्रश्न है बंधुओं, your best day is today, your best day is today के लेखक कौन है? ये पुस्तक है बंधुओं, your best day is today एक पुस्तक है। तो your best day is today के लेखक कौन है? तो बंधुओं इसके लेखक हैं अनुपम खेर। कौन? जो फिल्म अभिनेता हैं अनुपम खेर वही इस पुस्तक के लेखक हैं बंधुओं। कौन? अनुपम खेर। अनुपम खेर। अगला प्रश्न है बंधुओं, निम्न में से कौन सही है? एक में दिया गया है आपका ओडिशी, इसके सामने है पूर्वी भारत, दूसरा में है कथक, इसके सामने है उत्तरी भारत। ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। देखिए बंधुओं, ये क्या कर रहा है कि निम्न में से कौन सही है? एक ओडिशी, इसके सामने पूर्वी भारत है, दो कथक, इसके सामने उत्तरी भारत है। देखिए बंधुओं, ओडिशी और कथक ये दोनों जो है आपका शास्त्रीय नृत्य है, समझ गए आप ना। तो ये कह रहा है कि इसके कहने का तात्पर्य है कि ओडिशी पूर्वी भारत का शास्त्रीय नृत्य है और कथक उत्तरी भारत का शास्त्रीय नृत्य है। तो ये क्या बात सही है? इसलिए ऑप्शन में आपको पूछ रहा है कि ए होगा यानी कि केवल एक सही है, या बी होगा केवल दो सही है, या सी जो है आपका एक और दो दोनों सही है, और डी दिया है इसकी कोई नहीं सही है, यानी कि ये भी गलत है, ये भी गलत है। तो बंधुओं इसका सही आंसर क्या होगा? इस प्रश्न का सही आंसर है बंधुओं ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। कौन? ऑप्शन सी इसका आंसर है, एक और दो दोनों। कैसे बंधुओं? ओडिशी जो है आपका पूर्वी भारत का शास्त्रीय नृत्य है, ये आपका उड़ीसा का शास्त्रीय नृत्य है। तो उड़ीसा तो आपका पूर्वी भारत में आता है, तो ओडिशी आपका पूर्वी भारत का नृत्य है। ये दोनों क्या है? शास्त्रीय नृत्य है बंधुओं। तो ओडिशी पूर्वी भारत का शास्त्रीय नृत्य है और दो में है आपका कथक दिया हुआ है, तो कथक भी बंधुओं उत्तरी भारत का शास्त्रीय नृत्य है। तो इसलिए दोनों बात सही है। ओडिशी आपका पूर्वी भारत का शास्त्रीय नृत्य है क्योंकि ये उड़ीसा का शास्त्रीय नृत्य है, और कथक जो है आपका उत्तरी भारत का शास्त्रीय नृत्य है, तो इसलिए ये दोनों सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बंधुओं? ऑप्शन सी, एक और दो दोनों सही है। अगला प्रश्न है बंधुओं, ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? क्या कह रहा है बंधुओं? ग्यारहवीं अनुसूची यानी कि संविधान का जो ग्यारहवां अनुसूची है, ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो इसका आंसर क्या होगा बंधुओं? ये पंचायती राज से संबंधित है। किससे संबंधित है? पंचायती पंचायती राज से संबंधित है बंधुओं। किससे संबंधित है? पंचायती राज से संबंधित है बंधुओं। इस अनुसूची में बंधुओं पंचायती पंचायती राज पंचायती राज पंचायती राज संस्थाओं को संस्थाओं को पंचायती राज संस्थाओं को कार्य करने के लिए इस अनुसूची में बंधुओं पंचायती राज संस्थाओं को कार्य करने के लिए उनतीस विषय, उनतीस उनतीस विषय दिए गए हैं बंधुओं। कितना? उनतीस विषय प्रदान किए गए हैं, उनतीस विषय प्रदान किए गए हैं या दिए गए हैं, उनतीस विषय प्रदान किए गए हैं बंधुओं। ये अनुसूची जो है बंधुओं आपका तिहत्तरवां, कौन सा तिहत्तरवां जो संविधान संशोधन हुआ है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन, संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ तिरानवे बंधुओं, तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में ग्यारहवीं अनुसूची को बंधुओं भारतीय संविधान में जोड़ा गया है। तो कब जोड़ा गया बंधुओं? तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में। तो बंधुओं इस वीडियो में इतना ही। ये जो कुछ प्रश्न आपने देखा वो विद्यार्थियों के मेमोरी पर आधारित था जो इस परीक्षा में सम्मिलित हुए हैं DFCCIL में। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।